प्रथम तहल का न्यूज हावा दे गई हरियाना सरकार की website पर CID विभाग मुख्य मंत्री के पास दर्शाय जाने के बाद आज सुबह हरियाना की ग्रह मंत्री अनिल विज ने स्पष्ट करते हुए कहा कि rule of law के तहट CID विभाग ग्रह विभाग के पास ही रहता है अनिल विज ने तल्क तेवरों में कहा कि सरकारे वेबसाइट से नहीं बलकि रूल आफ लाउ से चलती है और रूल आफ लाउ के मताबिक CID विभाग ग्रह विभाग के पास है वह यही नहीं रुके और उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री परदेश के सरवे सरवा हैं लेकिन यदि वह CID विभाग लेना चाहते हैं तो पहले कैबिनेट और फिर विधान सभा में बिल पास करवा कर वह CID विभाग को अपने पास ले सकते हैं वही मीडिया के सवाल का जवाब देते वे अनिलविच ने कहा कि उनका किसी भी अधिकारी से भी कोई विवाग नहीं है लेकिन जो अधिकारी काम नहीं कर रहा उस अफशर साही को ठीक करना उनका करम भी है धरम भी है और वह अपनी आखरी सांस तक इस धरम को निभाते रहेंगे क्या कुछ कहा अनिल विजने आप खुद सुनिये वेब साइटों से नहीं चला करते हैं सरकारे चलती है रूल अप लास हैं और हर्याना बिजनेस ओप एलोकेशन में पेज नमबर 30 पर हॉम डिबार्टमेंट के अंतरकत रूल 5 में साफ लिखा हुआ है कि CID इसका अभिन अंग है और ऐसे मुख्या मंदरी जी सुप्रीम होते हैं वो चाहें तो इसको बदल भी सकते हैं पर बदलने के लिए एले कबिनेट में पास किरवाना पड़ेगा फिर विदान सवा में पास किरवाना पड़ेगा उसके बाद इसको बदला भी जा सकता है और आज की तारिक तक तो क आप देखेंगे जिन्हों ने देखना मैंने आप उन्यम की बात बताएं आपसर साही से कोई धगड़ा नेगा है मेरा काम ना करने वालों को ठीक करना मेरा धरम भी है मेरा करम भी है और वो मैं आग़ी सांस तक करता हूँ बहराल जिस तरीके से CID विभाग को लेकर ग्रह मंत्री अनिल्विज और मुख्य मंत्री मनोहर लाल के बीच ठना हुआ विवाद एक बार खतम हो गया था लेकिन फिर वेबसाइट के माध्यम से ये विवाद उत्पन हो गया है ऐसे में बड़ा सवाल ये है कि क्या मनोहर सरकार पार टू में कुछ अधिकारी ऐसे हैं जो नहीं चाहते कि मुख्य मंत्री और ग्रह मंत्री के बीच आपस में तालमेल बना रहे बहराल ये जाच का विशे है लेकिन कहीं न कहीं ये जरूर कहेंगे कि बैठे बिठाए विपक्ष को एक बार फिर सरकार को घेरने का मुद्दा जरूर मिल गया है प्रसमत हैलका के लिए चंडीगर से गौरफगर्ग